कितना हसीन तेहरा, कितनी त्यारे आग अरे मेरी गुलाबो, शर्मा क्यों रही हो? शर्माओ मत, आओ मेरे पास बैठो नहीं जी, मैं नहीं बैठोंगी मेरे पीता जी कहा रहे थे कि बेटा किसी भी पराई मर्द के पास नहीं बैठना इसी लिए मैं आपके पास नहीं बैठोंगी आपको जो कुछ कहना है न, आप वहीं से कह दीजिए, मैं सुन रही हूँ अरे मैं पराया मर्द नहीं हूँ, तुम्हारा पती परमेश्वर हूँ, समझी? समझ गई जी चला फिर, बैठ जा, शर्मा मत हाँ तो बोलो, आप क्या कह रहे थे? अरे गुलाबो, आज हमारी सुहाग रात है, सुहाग रात सुहाग रात? ये सुहाग रात क्या होती है जी? अरे गुलाबो, ये दो दिलों का मेल होता है, मेल क्या कहो, मेल होता है? तो एक काम करिये जी, आप भी नहा लीजिये और मैं भी नहा लेती हूँ साबुन से, फिर दोनों की दिल का मैल उतर जाएगा हे बगवान, ये कैसी बीवी पल्ले बांदी तुने, तु ऐसे कर, तु यहाँ सोजा, मैं बार जाके सोजाता हूँ नहीं नहीं जी, एक काम करते हैं, आप यहाँ सोजाईए और मैं बाहर जाके सोजाती हूँ नहीं नहीं, मैं तो बाहर ही सोजाता हूँ, तुम सोओ यहाँ पे नहीं नहीं जी, आप रुक जाईए ना एक बात कहूं आपसे मैं सासु मा को बुला लूँ यहां पे मुझे न अकेले सोने में डर लगता है इसलिए हम दोनों सास बहु एक साथ सो जाएंगे सो तुम सासु मा के साथ सो यहां यहां हम आपका के सासु, यहां हम बुटने! अपह! कर दो दो पाला लुटने! यहां हम दो कर दाएंगे यहां बुटने! लोगी चाईपीलो! चाहे तो अच्छी बनाई है तुमने आज ऐसे करना दो फैर में आलू एंड गोबी की सबजी बना लेना क्योंकि आज तुम्हारा ससुराल में पहला दिन है खाना बनाने का मस्ट बनाना सबजी ठीक है जी आज मैं इतनी मस्ट सबजी बनाऊंगी कि आप खाएंगे न तो खाके तहेंगे वाह कितनी बड़िया सबजी बनाई है और हमेशा याद रखेंगे मैं चलता हूँ मुझे अलवाईयों के और टेंट वाड़ों के पैसे देने है ठीक है जी यह आलू भी देख है और गोभी भी देखी है पर यह एंड कोल सी सबजी होती है आज तक ना तो देखी और ना सुनी क्या करो क्या करो आरे यह अपने मोबाईल तो यहीं भी भूल गे चलो कई वात नहीं आज इस मोबाईल का फाइदा उठाती हूं और मेरे भाईया ना बड़े इंटेलिजेंट है उनसे फोन करके पूछती हूं कि भाईया यह एंड क्या सबजी होती है हलो भाईया मैं बोल रही हूं तुम ठीक हो मैं ठीक हूं मेरी प्याली दीदी तुम बताओ हाँ भाईया मैं तो बिलकुल ठीक हूं पर एक समस्य है क्या तमत्या है मेरी प्याली दीदी तुम मुदे बताओ भाईया तुम्हारे जीजाने का है कि आलू एंड गोबी की सबजी बनानी है आलू तो सुना है गोबी भी सुनी है पर ये एंड क्या होता है मेरी प्याली दीदी बकली के मिंगने को एंड केते हैं अच्छा अच्छा बकली के मिंगने को एंड बोलते हैं दन्यावाद भाईया अब मैं बड़ी आसी स्वास सबजी बनाऊंगी भाईया अब मैं ना फोन रखती हूं मुझे ना सबजी भी बनानी है आलू एंड गोबी की ठीक है ठीक है ठीक है दीदी गुलाबो खाना त्यार हो गया क्या हाँ जी त्यार है लाओं क्या अरे जल्दी से लेया बोजोर की भुक लगी है अभी लाई जी लो जी खाना सबजी बहुत स्वाद बनाईये मज़ा आ गया आपको तो मज़ा आ गया जी पर आपके सेंड के चक्कर में मैं बहुत परिशान हुई हूँ एंड मैं समझा ने तुम क्या कह रही हो देखिए अलू और गो भी तो घर पे थे पर एंड लाने के लिए गाओं के बच्चन काका के घर जाना पड़ा हूँ बच्चन काका के घर जाना पड़ा क्यों बई एंड लाने थे ना इसी लिए एंड मैं तुम्हारा मतलब नहीं समझा बकरी की मिंगन जी इसका मतलब तुमने इसमें हाँ जी मैंने इसमें बकरी के मिंगन मिलाए जी